हे गाइस, स्वागत है आपका हमारे चैनल पे, इसका नाम है Sports Hub. दोस्तों आज के वीडियो में हम बात कर रहे हैं इंडिया वर्सेस वियतनाम मैच जो कि हुआ था कल। तो बिना किसी देरी के वीडियो को शुरू करते हैं। तो दोस्तों कल के मैच का रिजल्ट indianfootball के लिए होप था कि फ्यूचर में कुछ चीज़ें बेहतर हो सकती है indianfootball के लिए, क्योंकि कल हमने वियतनाम के खिलाफ उनके ही घर पे ड्रॉ खेला। अगर लाइनअप की बात करें तो हमें लाइनअप में बहुत सारे चेंजेस देखने को मिले। कुछ मेजर चेंजेस जैसे कि मनवीर की जगह फारूक को स्टार्ट करना जो कि एक ब्रिलियंट डिसीजन था। उसके अलावा रोशन नारायण सिंह को जो है एज ए विंग बैक खिलाना, तो एक काफ़ी अच्छे डिसीजन हमें देखने को मिले। और जो हमारा फॉर्मेशन था वो फाइव थ्री टू था और, और जैसे हम अटैक में जा रहे थे वो थ्री फाइव टू हो रहा था। अगर हमारे फर्स्ट हाफ की परफॉर्मेंस बात करें तो काफ़ी पुअर परफॉर्मेंस था हमारा फर्स्ट हाफ में। टैक्टिक्स इंप्लीमेंट करना चाहते थे वो हम अच्छे से इंप्लीमेंट नहीं कर पा रहे थे पिच पे। हमने अर्ली मिनट्स में ही पेनल्टी गिव कर दी थी, जहाँ पर हमें तारीफ करनी होगी जीएसएस की, जिन्होंने काफ़ी अच्छे तरीके से पेनल्टी सेव कर ली और जो काफ़ी अच्छे तरीके से जो पेनल्टी का जजमेंट कर लिया। लेकिन इसके अलावा वियतनाम को काफ़ी अच्छे स्पेस मिल रहे थे हमारे डिफेंस और मिडफील्ड में। हमारा मिडफील्ड अच्छे से होल्ड अप नहीं कर पा रहा था और डिफेंस तो ऑलरेडी हमारा पुअर है ही, तो इसके वजह से बहुत सारे स्पेसेस वियतनाम को मिले, इसका उन्होंने काफ़ी अच्छे तरीके से यूज़ नहीं किया। अगर अटैक की बात करें तो फाइनल थर्ड में तो हम रीच कर पा रहे थे, लेकिन जैसे फाइनल थर्ड में जा रहे थे हम या तो बॉल लूज कर रहे थे या फिर हमारे जो क्रॉसेस थे वो काफ़ी इनएक्यूरेट थे। अगर सेट पीसेस की बात करें तो सेट पीसेस में भी हम बहुत ज़्यादा पुअर थे, हम अच्छे से हेडर कनेक्ट नहीं कर पा रहे थे या हवा हेडर मार रहे थे। तो ओवरऑल देखें तो फर्स्ट हाफ में हमारी टीम काफ़ी अंडर द कॉन्फिडेंस खेल रही थी। On the on the other end Vietnam काफ़ी डोमिनेटिंग परफॉर्मेंस दिखा रही थी फर्स्ट हाफ में ही। ऑन द अदर एंड अगर हमारे सेकंड हाफ की परफॉर्मेंस की बात करें तो काफ़ी डिफरेंट थी फर्स्ट हाफ से। सेकंड हाफ में हमें क्लियर इंस्ट्रक्शन देखने को मिले मैनुअल मार्कस की तरफ से, जिसकी वजह से जो हमारा परफॉर्मेंस था वो काफ़ी बेटर लगा मुझे सेकंड हाफ में। अगर हम देखें तो हमने सेकंड हाफ के स्टार्टिंग में ही गोल मार दिया, जहाँ पे हमें तारीफ करनी होगी फारूक चौधरी की। काफ़ी अच्छी लॉन्ग बॉल हमें देखने को मिली आशीष राय की। उसके बाद जो अनअक्वर्ड बाउंस का काफ़ी अच्छे तरीके से इस्तेमाल किया फारूक चौधरी ने। अगर हम उस गोल को देखें तो काफ़ी आसान लगता है, लेकिन अगर उस गोल को एक्चुअल में देखें तो काफ़ी टेक्निकल ब्रिलियंस लगती है प्लेयर की तरफ से। इसके अलावा दोस्तों फारूक चौधरी ने काफ़ी अच्छा परफॉर्मेंस दिखा पूरे मैच में, जहाँ पे उनका होल्डअप प्ले काफ़ी बढ़िया था। मिडफील्ड में आकर वो काफ़ी अच्छे तरीके से लिंकअप प्ले कर रहे थे और जो बॉल विंस कर रहे थे। तो as a number nine Farukh Choudhary का परफॉर्मेंस काफ़ी बढ़िया था ओवरऑल पूरे मैच में। इसके अलावा हमारे मिडफील्ड की बात करें तो मिडफील्ड ने काफ़ी अच्छा कंट्रोल किया सेकंड हाफ में। अपुया, सुरेश, ब्रैंडन तीनों का परफॉर्मेंस काफ़ी बढ़िया था। काफ़ी अच्छे तरीके से हम बिल्डअप कर पा रहे थे सेकंड हाफ में, जो कि हम फर्स्ट हाफ में अच्छे तरीके से कर नहीं पा रहे थे। तो काफ़ी अच्छी इंप्रूवमेंट हमें सेकंड हाफ में देखने को मिली। अराउंड एटी मिनट्स तक जो हम अच्छा फुटबॉल खेल रहे थे, लेकिन एटी मिनट्स के बाद जैसे ही वियतनाम ने अपने चेंजेस किए, एटी मिनट्स के बाद मुझे टीम में स्टेबिलिटी की कमी दिख गई थी, क्योंकि बहुत सारे जो अटैक्स पड़ रहे थे। और वहाँ पे तारीफ करने की गुरप्रीत सिंह संधू की, जिन्होंने कुछ अच्छे सेव किए, और अनवर अली की जिन्होंने वो लास्ट लाइन क्लियरेंस की। तो इस मैच में मुझे कुछ पॉजिटिव चेंजेस देखने को मिले स्क्वाड में, जैसे कि हमारा बिल्डअप प्ले, आज का हमारा बिल्डअप प्ले काफ़ी बढ़िया था। मुझे आज के मैच में हमारे प्लेयर्स की तरफ से कोई टेक्निकल प्रॉब्लम देखने को नहीं मिली। हमारे प्लेयर्स की तरफ से काफ़ी अच्छा बॉल कंट्रोल हो रहा था, साथ ही में हमारे पासेस भी काफ़ी एक्यूरेट थे सेकेंड हाफ में। ज़्यादा मिस पासेस जो हमें देखने को नहीं मिले।
तो एक काफ़ी अच्छी इंप्रूवमेंट देखने को मिली स्क्वाड में। इसके अलावा अगर बात करें दोस्तों तो हमारा अटैकिंग परफॉर्मेंस काफ़ी बढ़िया था, मिडफील्ड और फाइनल थर्ड में हमारा परफॉर्मेंस काफ़ी बढ़िया हो रहा है। सिर्फ यहाँ पे हमें जो हमारे फिनिशिंग पे ध्यान देना होगा। और कुछ नेगेटिव बात करें तो हमारा डिफेंस डिफेंस काफ़ी पुअर है, स्पेशली हमारे सेंटर बैक। अगर हम सेंटर बैक की बात करें तो कल राहुल बेके ने ऑलमोस्ट दो पेनल्टी गिव अवे कर दी थी। सेकेंड पेनल्टी इंचेस अवे थी क्योंकि वहाँ पर थोड़ा सा कॉन्टैक्ट जो है बॉक्स के बाहर हुआ था, वरना वो भी पेनल्टी मिल जाती वियतनाम को। तो कुछ चीज़ों पर ध्यान देना होगा और कुछ चीज़ें हमें इंप्रूव करनी होगी। तो होप करते हैं कि जो आने वाले फ्रेंडलीज में हमें जो इंप्रूवमेंट देखने को मिले डिफेंस में हमारी। तो दोस्तों ये थे मेरे कंप्लीट थॉट्स कल के फ्रेंडली मैच के बारे में। तो आपके क्या थॉट्स आप मुझे Comment सेक्शन में बता सकते हैं। वीडियो को Share कीजिए, लाइक कीजिए, चैनल को Subscribe कीजिए ताकि मैं आपके लिए ऐसे वीडियो बनाता रहूँ। तो मिलता है मैं आपको अगले वीडियो में, तब तक take care, tata, bye bye.